ओसके स्भूल में पढ़ता होगा हम सब के स्भूल में आज स्कूल में जो क्राफ्ट का साइम्मेंड मिलता है वो कौन करता है आपको लगता है बच्चा करता है गलत यह तो उसकी मा करती यह उसकी बड़ी बहन करते हैं माय उनसे बनवाती है और ले जा के स्कूल में सम्मिट कर देती है हमारे देश की क्रियेटिविटी मैं आज यहां खड़ा हूं मैं क्यूं पता है इस्टी वोजनियाक की बात से सहमत हूं क्योंकि मेरे आफिस में कुछ दिन पहले कुछ पदों के लिए इंटरव्यू के लिए कई में और कई M.com लोगों ने अपलाई किया और बुलते वक्त मेरेको पीडा था पीडा जम मैंने उसको मना किया तो यह मुझसे कहता है कि सर उपर भी नौकरी नहीं मिलेगी नीचे भी नौकरी नहीं मिलेगी तो क्या करें है हमारे देश की स्थिती ऐसी है कि ट्वेल्थ क्लास में पढ़ने वाले को डीडी बनाना नहीं आता चेक साइन करना नहीं आता वो पोश्ट आफिस में जाके एक छोटा सा प्रोसेस नहीं कर सकता कई बार यह सम्मा हुए कि उसने बैंक तक में कदम न रखाओ यह कैसी एजुकेशन विवस्था है जो फेल होने की इजाज़ती नहीं देती जो प्रयोक करने की इजाज़ती नहीं देती कुछ दिनपूर फ्लाइट में में जो अमेरिका का एक प्रफेसर मिला वो कहता है हमारे बच्चा स्कूल पास होते होते हैं और फर्स सेकेंड यूजी तक आते आते हैं वो कई बार अपने बिजनेश शुरू करके फेल हो चुका होता है और हमारे बच्चा ग्रेजुएट होते तक भी मा के पल्लू से बंदा हुआ रहता है वो कहते हैं हमारे बच्चा कपड़ा दो लेता है हमारे बच्चा फीडवर्क कर लेता है हमारे बच्चे को गाड़निंग आती हमारे बच्चा मशीन सुधार लेता है हमारे बच्चा एडवेंचर कर लेता हमारे बच्चा क्या करता है कुछ नहीं करता क्योंकि उसके घर वाले हर चीज़ उसको manage करके देते हैं एक तरफ घर manage करके देता है दूसरी तरफ school प्रयोग नहीं करने देता क्या गलत कहा इस्टी वोज नियाक ने क्या गलत कहा अब मैं आपको बता रहाँ यही चलता रहा ना भारत पढ़े लिखे अनएंप्लाइबल लोगों का देश बन जाएगा पढ़े लिखे अनएंप्लाइबल लोगों का देश और मुझे याद पढ़ता है कुछ साल पहले नासकाम के जो हेड थे उन्होंने एक बयान दिया था इंडियन यूथ और जाने अंप्लाइबल क्ण डिगरी धारे हैं लेकर हमें आपined लिख रोजगार नहीं दे सकते क्योंकि हमको एक एप्लीकेशन लिखना नियांता हमको टाइपगों नहीं आती हमको ठीक से इंग्लिश नहीं आती हमको ठीक से हिंदी नहीं सकता हम ऐसे व क्या करें देश को क्लरकों का देश बना दे अब क्या करें और जिस पर इतराते हो सत्या नडेला इंद्रा नुई यह इंडिया ने बड़ा किया इनको यह सब की प्रतिवा फॉरेंड में जाके जब इन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन किये बड़ी बड़ी कंपनी में वो सो उसे नहीं का इको सिस्टम मिला तब जाके सत्या नडिला सत्या नडिला बने और इंद्रा नूई इंद्रा नूई बने यह तो आप हरम खुश होने के लिए बोलते भारतिय मूल के होते रही है खुश लेकिन वहीं सत्या नडिला हिंदुस्तान में रहते तो निपड़ जाते यह इंडिया है, क्या हम ऐसे इंडिया से अगली सदी में जाएंगे, आज इस case study के माध्यम से मैं आपको जगाना चाहता हूँ, क्योंकि हमारा काम यही है, excellence गुरू कुल और VIP जैसे प्रोडामें में लोग आते हैं, अलग-अलग case study से हम उनको जगाते हैं, उनको सोचने में म सब मिल के आवाज उठाएं, इस देश के education system को प्रयोक शील बनाने के लिए, इस देश में असफलता को सम्मान दिलाने के लिए, क्योंकि जीतने के पहले हारना जरूरी है, नहीं तो हार से इतना भय पैदा हो जाएगा, कि जीतने की कोशिश भी नहीं करोगे, यहां तक कि स्कुल में पढ़ाई जा रही है, वो टेक्नोलोजी तीन साल पहले आपसलीट हो चुकी है, लेकिन पुस्तक बदली नहीं गई, वर्ड की जीन चीजों के बारे में आज हमारा education system बात कर रहा है, वो चीजे आधी से जादा आपसलीट हो गई है, और पुस्तक बदली नहीं टीचर को नहीं पता है, जब टीचर को नहीं पता और पुस्तक नहीं बदली और इंजिनिरिंग कॉलेज के अंदर डेमो के लिए जो मशीन थी, वो मशीन 20 साल और 50 साल पुरानी है, BCA जैसे कोर्स में जो व्यक्ति जिस कम्प्यूटर पे चला रहा है, वो कम्प्यूटर 10 स होते रहेंगे, अब भारती मोन नहीं भारत में टेलेंट पैदा करना होगा, इसके लिए मैं आपसे आगरा करता हूँ, यदि आप मेरी बात से सहमत है कि भारत का एजुकेशन सिस्टम रद्दी और कबार है, इससे हजार गुन अच्छा तो हमारा गुरुकुल सा पुराने जमाने का, रिशियो मुनियों का, जहां पर बच्चो को शस्त्र चलाना सिखाय जाता था, जहां बच्चो को जानवरों को पालना सिखाय जाता था, जहां बच्चो को अपना आनाज खुद उगाना सिखाय जाता था, जहां बच्चो को शास्त्र सिखाय जाते थे, जहां उ अच्छा क्या नमबर लाए ये इंडिया सुपर पावर नहीं बन सकता मेरी कड़वी सचाई सुन लिजे यदि इंडिया का एजूकेशन सिस्टम ऐसा रहा हम कभी सुपर पावर नहीं बन पाएंगे हम और सथ कलरकों का देश बनके रह जाएंगे हम पूरी दुनिया के लोग एजूकेशन सिस्टम जिसमें प्रैक्टिकल लर्निंग हो जिसमें इंटेलेक्ट्यूल जिसमें सोलफूल जिसमें फिजिकल जिसमें अपने आप से एकांत में बात करना सिखाया जाए जिसमें लिसनिंग पर जोर दिया जाए जिसमें प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल पर फोक के प्रोफेसरों की और शिक्षा मंत्रियों की इन सब की आखे खुल जाए आपको इसको भारत का टॉप ट्रेंडिंग वीडियो बनाना पड़ेगा यदि आपको अपने बच्चों को बचाना ने तो कल आपके माता पिताओने पर आपको अफसोस होगा क्योंकि आपके अच्छा तो पापा नहीं पढ़ाते तो ज्यादा अच्छा होता यदि मेरा क्राफ्ट स्कूल से लाके मम्मी कोई करना था तो नहीं करवाते क्राफ्ट